स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों आज हम आपको बताने वाले हैं जो मैं वीडियो कैसे बनाता हूँ। दोस्तों जो मैं वीडियो बनाता हूँ बहुत ही मेहनत लगता है मुझे बनाने में, ऐसा आसान नहीं है, बट लेकिन मैं आपको दिखा रहा हूँ क्योंकि मेरे पास ना कोई स्टैंड है ना कुछ है। और मैं आपको जैसे दिखा रहा हूँ, ये देखिए आप, ये मैंने एक ये बांस का एक जो होता है लकड़ी, ये मैंने इसमें अपने टेबल में बांध रखा है इस ट्यूब से, जो आप देख रहे हैं। इसको नीचे से दो बार मैंने स्टेपल किया है जिससे किया हिले ना, और इसको मैंने इसमें बांधा हुआ है। और बांध के दोस्तों ये जो आप देख रहे हैं दोस्तों, ये एक गिम्बल है जो कि बिल्कुल थ्री हंड्रेड रुपीज़ का मैंने लिया था, बहुत दिन पहले लिया हुआ था, उसी को मैंने इसमें दोस्तों बांधा हुआ है। और इसमें मैं ये जो आप देख रहे हैं, इसमें मेरा मोबाइल स्टेपल होता है। ये जो आप देख रहे हैं ये स्प्रिंग होता है इसके अंदर, और इसमें मैं मोबाइल को लगाता हूँ और नीचे मेरा नोटबुक होता है यहाँ पे। और इसको जो मैंने बांधा हुआ दोस्तों आप देख सकते हैं, ये प्लास्टिक का ये मैंने रस्सी लिया हुआ, इससे बांधा हुआ इस बांस के इस पैनल में, और इसको मैंने बांध के और इसमें दोस्तों मैं मोबाइल मेरा लगता है और नीचे मेरा यहाँ पे नोटबुक होता है। और फिर मैं आपको वीडियो बना के आपको जो प्रोवाइड करवाता हूँ इस तरह प्रोवाइड कराता हूँ दोस्तों। और ये मेरा टेबल है जिस टेबल पे मैं वीडियो बनाता हूँ दोस्तों, आप देख सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे जो मेरे चाहने वाले उन लोगों ने मेरे को बोला था जो सर आप वीडियो कैसे बनाते हैं, तो मैं आज आपको ये चीज़ आपको दिखा रहा हूँ। और दोस्तों ये मेरा फिक्स स्टैंड है जो आप देख रहे हैं, और जब मैं कहीं और जाता हूँ तो ऐसा ही मैं एक लकड़ी होता है मेरे पास, उसके अंदर मैं एक रस्सी, वो भी मैं आपको कभी दिखाऊंगा, उसमें मैं रस्सी बांध के फिर मोबाइल बांध के फिर मैं आपके लिए वीडियो शूट करता हूं और मैं आपको दिखाता हूं वीडियो। और आप देख सकते हैं मेरे पास, मैंने स्टार्टिंग में जब दोस्तों वीडियो बनाया था तो मेरे को समझ नहीं आ रहा था जो कौन सा पेन मैं यूज़ करूं, तो मैंने बहुत सारा पेन ख़रीदा था। मैं आपको दिखाता हूं पेन का कलेक्शन मेरे पास जितने भी मेरे मेरे को हो रहा था जो अच्छा से अच्छा आपको मैं वीडियो बना के दिखाऊं आपके लिए। तो ये देख सकते हैं आप, ये मैंने पेन के लिए बाद में मैंने एक कवर लिया था दोस्तों, ये कवर क्योंकि इतने सारे पेन इकट्ठा हो गया था जिसे रखने के लिए मैं भी कंफ्यूज हो रहा था जो क्या यूज़ करूं ना यूज़ करूं। तो आप देख सकते हैं ये मेरे पास ये सारे पेन का दोस्तों कलेक्शन है, ये देख सकते हैं आप। इसमें कुछ पुराना पेन भी है कुछ, और बाकी सारे नए पेन हैं। ये आप देख सकते हैं पेन।
ये बहुत सारे पेन मैंने। तो दोस्तों एक्चुअली क्या था, जब मैं वीडियो बना रहा था तो ये देखिए आप पेन दोस्तों, इतने सारे पेन। और कॉपी की बात करें तो ये मेरा शीट होता है जिस पे मैं वीडियो लिखता हूँ, आप देख सकते हैं। जैसे मैंने अभी लिखा हुआ ये देख लीजिए आप। ये सारे videos जो मैंने आपको बना बना के देता हूँ, वो सारा वीडियो का ये बहुत सारे नोटबुक है मेरे पास जो कि फुल हो जाता है और मैं नया नोटबुक यूज़ करता हूँ। ऐसे बहुत सारे नोटबुक हैं। तो दोस्तों पेन की हम बात कर रहे थे। पेन जो है दोस्तों कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। बाद में मैंने नोटिस करा इस बात को, जो पेन से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। आप इतने सारे कलेक्शन मैंने रखे हैं, इस पेन का मैं यूज़ नहीं करता हूँ। आप विश्वास करेंगे इसमें से मैं सिर्फ एक पेन यूज़ करता हूँ, जो मैं अपने, जो मेरे लोग हैं, आप लोग हैं, जो मेरे दोस्त हैं, वो हमेशा मेरे से कमेंट में पूछते हैं सर कौन सा पेन यूज़ करते हैं। तो मैं आपको बताऊँ दोस्तों, ये लग्जर का मैं पेन यूज़ करता हूँ, बिल्कुल सिंपल पेन है, ठीक है। और आप यदि चाहें तो एक पेन और मैं आपको दिखा रहा हूँ जो मैं हमेशा यूज़ करता हूँ, मैं प्रेफर करता हूँ, ये जेल पेन है दोस्तों, ये आप देख सकते हैं। ये जेल पेन मैं यूज़ करता हूँ, या इससे पहले जो मैं यूज़ करता था ये मैंने एक लाया था, ये थोड़ा एक्सपेंसिव था दोस्तों पेन, बट इससे भी मैंने लिखना छोड़ दिया क्योंकि हैंड राइटिंग आपने देखा होगा कोई बहुत ऐसे वीडियो में जो जिसका हैंड राइटिंग बहुत ही थीन है, बहुत थीन है। ये पेन और एक पेन मैं और आपको दिखा रहा हूँ जो काफ़ी मेरे को महंगा मैंने ख़रीदा था आप लोगों के लिए, जो आप लोगों को, आप लोगों को तो अच्छा से अच्छा वीडियो प्रोवाइड करवाऊँ आपको। और आप ये, ये पेन है दोस्तों, ये देख सकते हैं आप, ये लग्जर का ही है दोस्तों, ये देख रहे हैं बिल्कुल ये थीन है इसका नीम, मैं आपको जूम करके दिखा रहा हूँ। ये देखिए दोस्तों कितना ज़्यादा इसका थीन है, वो ये दिख नहीं रहा आपको। ये वीडियो मेरा कैमरा भी दोस्तों मेरा ऐसा नहीं है बहुत टेक्नोलॉजी, न्यू टेक्नोलॉजी कैमरा है, ओल्ड कैमरा मैं यूज़ करता हूँ क्योंकि मेरे पास ऐसा नहीं है जो मैं कभी कैमरा खरीद पाऊँ या स्टैंड भी ले पाऊँ कुछ भी। तो आप लोग सपोर्ट करिए मेरे को। मैंने हर वीडियो में मैं अब आप लोग को बोलता नहीं हूँ कभी भी जो सब्सक्राइब करने के लिए, लाइक शेयर करने के लिए, बट मैं आपको एक रिक्वेस्ट करूँगा, आप ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करिए यदि आपको अच्छा लगा हो वीडियो मेरा, और यदि आपका कॉन्सेप्ट मेरा अच्छा लगा हो essay का, application का, letter का, तो आप ज़रूर सपोर्ट करिएगा। तो ये दोस्तों मैं बता रहा था ये काफ़ी एक्सपेंसिव पेन है, तो ये इससे भी मैं यूज़ नहीं करता हूँ। ये मेरे को बाद में लगा ये बेकार में मैंने ख़रीदा इस पेन को। तो मैंने जहाँ तक आपको बताया बिल्कुल सिंपल पेन यूज़ कीजिए, जैसे ये पेन है, जेल पेन है दोस्तों, आप देख सकते हैं, ये देखिए ये जेल है, बिल्कुल जेल पेन यूज़ कीजिए, सिंपल पेन यूज़ कीजिए और उससे आप हैंड राइटिंग आप बनाइए, आपका हैंड राइटिंग अच्छा बनेगा। और सेकंड थिंग, मैं आपको एक हैंड राइटिंग का भी वीडियो मैं आपके सामने लेके आऊँगा बहुत जल्द, जिसमें मैं आपको बताऊँगा कैसे आप अपने हैंड राइटिंग को इम्प्रूव कर सकते हैं, कैसे इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं, अच्छा से अच्छा हैंड राइटिंग आप लिख सकते हैं और अच्छे से अच्छे आप हैंड राइटिंग लिखेंगे तो ऑब्वियस सी बात है जो आपको एग्ज़ाम में अच्छा से अच्छे मार्क्स आप लाएँ, ला पाएंगे।
तो दोस्तों मैं आपको बता रहा था जैसा ये मेरा स्टैंड है, ये मेरा टेबल है और ये मेरे नोटबुक है जो मैंने आपको दिखाया है और ये सारे pen का कलेक्शन है दोस्तों। लेकिन pen का कलेक्शन आपको मैंने दिखाया बट आपको इतना pen नहीं यूज़ करना है, आपको सिंपल pen यूज़ करना है, कोई जेल pen यूज़ करना है या आप बॉल pen में जाएँ तो अब बॉल pen भी मेरे पास है, जैसे आप देख रहे हैं ये ये मैंने बॉल pen पहले मैं इससे भी वीडियो बनाता था, ये बॉल pen है, आप बॉल pen भी यूज़ कर सकते हैं सिंपल। डिपेंड करता है दोस्तों आपके हैंड राइटिंग पे, डिपेंड pen पे नहीं करता है। ये बहुत ही वो वाली बात हो जाती है, लोग कहते हैं pen डिपेंड करता है हैंड राइटिंग के लिए, तो ऐसा कुछ बात नहीं है, डिपेंड करता है जो आपकी हैंड राइटिंग अच्छी है तो कोई pen से भी आप अच्छा लिख सकते हैं, ये मेरा मानना है। तो pen का कोई ऐसा इशू नहीं है। तो दोस्तों आप को यदि वीडियो हमारी पसंद आए, यदि अच्छा लगे तो ज़रूर मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और हम आपके लिए हमेशा नया वीडियो लेके आएंगे। पर डे मैं एक वीडियो अभी आपके लिए ला रहा हूँ, पहले मैं दो वीडियो लाता था, अभी एक वीडियो ला रहा हूँ। और दूसरी चीज़, आपको कोई भी यदि कुछ टॉपिक पे कुछ चाहिए, आपको essay application या स्टोरी या letter एनीथिंग एल्स कुछ भी चाहिए english में, तो आप मुझे कम्युनिटी में जाके प्लीज़ कमेंट करिए और कम्युनिटी में मुझे कमेंट करके बताइए। जो मैंने आप लोगों के लिए दो तीन बार पोस्ट भी किया है तो उसमें आप हमें उस टॉपिक के बारे में बताइए। तो चलिए ठीक है दोस्तों, फिर हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और thank you very much.